असम विधानसभा चुनाव से पहले तेजपुर में आयोजित विशाल सभा में महागठबंधन ने आज अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया। कांग्रेस की स्टार प्रचारक और राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी की मौजूदगी में कांग्रेस ने इस दौरान असम की जनता से 5 वादे नहीं बल्कि 5 गारंटी दी है। कांग्रेस की तरफ से प्रियंका गांधी ने कहा कि उनकी सरकार आने पर असम में सीएए लागू नहीं होगा, असम की जनता को 200 यूनिट तक बिजली मुफ्त में दी जाएगी, महिलाओं को गृहिणी सम्मान के रूप में 2000 रुपये मासिक दिए जाएंगे, चाय मजदूरों की दिहाड़ी 365 रुपये तक बढ़ाई जाएगी और 5 लाख युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। इस सभा में महागठबंधन के सभी घटक दलों के प्रमुख मौजूद थे।
आपको वादे नहीं लेकिन 5 गारंटी देंगे। वो 5 गारंटी क्या है? वो 5 गारंटी ये है कि सबसे पहले जब हमारी सरकार बनेगी तो का के ये कानून लागू होगा जिसके तहत यहाँ पे का लागू नहीं हो पाएगा। ये सबसे पहली है। दूसरा कि बिजली के 200 यूनिट आपको मुफ्त में मिलेंगे हर महीने। इसका मतलब है कि 1400 रुपए आपके बच जाएंगे बिजली के बिल से हर महीने। तीसरा गारंटी कि जो मेरी बहनें घर संभालती हैं, अपनी मेहनत से अपने पूरे परिवार की परवरिश करते हैं, बच्चों की परवरिश करते हैं और सबका देखभाल करती हैं, जिनको आज तक पूरी तरह से सम्मान नहीं मिला, उन बहनों को 2000 रुपए हर महीने गृहिणी सम्मान के तौर पर मिलेगा। चौथा गारंटी ये है, वो गारंटी खास उन महिलाओं के लिए है, उन श्रमिकों के लिए है जो चाय के बगान में काम करती हैं। और क्या गारंटी है ये कि उनको 365 रुपए का वेतन मिलेगा। जैसे ही हमारी सरकार आएगी, ये वादा नहीं, आपको गारंटी होगा कि आपका वेतन 365 रुपए आपको हर रोज मिलेगा। पांचवा जो गारंटी है उसके तहत कांग्रेस पार्टी ये कह रही है कि जब हमारी सरकार बनेगी तो कम से कम 5 लाख सरकारी नौकरियां बनेंगी।